हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आप सभी को स्वागत है अपना YouTube channel smart class with Ravi में। तो आज के हम इस वीडियो में आप सभी को पढ़ाने वाले हैं रीजनिंग छोड़कर कुछ मैथ पढ़ते हैं, कहें कि रीजनिंग तो रेगुलर पढ़ ही रहे हैं, लेकिन मैथ भी इसके बीच में पढ़ा दे रहे हैं, तो किसी आपको दिक्कत ना हो के इसीलिए आज मैथ लेकर आ गया हूँ। देखिए, जैसे कि आप जानते हैं कि कोई चीज़ रेगुलर दिया जाए तो वो लोग अनकसा जाते हैं, अनकसा जाते हैं पढ़ते पढ़ते। जैसे आप सभी को रोज़ रीजनिंग दे रहे हैं, रोज़ रीजनिंग दे रहे हैं, तो आप सभी अनकसा जाएंगे, अनकसा जाएंगे पढ़ते पढ़ते, कहेंगे कि है खाली रीजनिंग पढ़ा रहे। तो इसी में हम सोचते हैं कि हम सोचते हैं कि साथ ही साथ क्यों नहीं मैथो ख़त्म किया जाए, रीजनिंग के साथ ही साथ मैथो ही ख़त्म किया जाए। इसीलिए हम सोचें कि आप सभी को मैथ भी साथ ही साथ पढ़ाते जाए। तो हम लेकर आ गया हूँ आप सभी के बीच। आज हम सभी आज पढ़ने वाले हैं, जानते हैं क्या, अनुपात का question हम कराने वाले हैं। अनुपात का question स्टार्ट कर दिए शुरू लेवल से। ये टाइप नंबर टू है। टाइप नंबर वन आप सभी को हम बता चुके हैं, टाइप नंबर वन आप सभी को बता चुके हैं। यदि आप टाइप नंबर वन नहीं देखे हैं तो टाइप नंबर वन जाकर पहले देखिए, कहें कि उसमें बहुत बेसिक चीज़ आपको बताते ही समझाए हैं, बेसिक चीज़ समझाते ही आए हैं। तो उसमें ट्रिक भी दे दिए और ट्रिक के साथ इसको भी हम समझाएंगे कैसे जल्दी बनाना है अनुपात का question. हाँ, एक्स एक्स वाई का लेवल के और ए बी के ऐसे question अनुपात में कराने वाले हैं इस वीडियो में। तो आइए हम देखते हैं कि इस वीडियो में कैसा question और कैसे पूछता है। हाँ, जो मेरे चैनल में अभी नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, जैसे कि बेल आइकन दबा दे, जैसे वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले मिले नोटिफिकेशन उसे उसको। तो आइए हम देखते हैं कि question किस टाइप से पूछता है। हाँ, लेकिन मेरा वीडियो आप शुरू से लास्ट तक बने रहे हैं, लास्ट तक बने रहेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। काहे कि देखिए, आप सभी शुरू में तो बेस रहता है, शुरू में तो बेस से स्टार्टिंग होता है, धीरे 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 जैसे लास्ट होता है वैसे वैसे question का लेवल बढ़ता जाता है, लेवल बढ़ता जाता है, कुछ हार्ड होते चला जाता है। तो ये हो गया आपका टाइप नंबर टू आप सभी को आज बताने वाले हैं। हम चाहते हैं कि रीजनिंग के साथ साथ मैथ भी ख़त्म किया जाए, जैसे आप सभी को परेशानी ना हो, इसीलिए सोचें कि आज रीजनिंग ना पढ़ाएं, आज आप सभी को मैथ पढ़ा दें, तो इसीलिए आज मैथ पढ़ा रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि question किस टाइप से पूछता है। आइए हम लोग समझते हैं कि कैसे question और कैसे पूछता है। तो देखिए, ये हो गया आपका question. यदि a बराबर वन बाई थ्री बी, देखिए a बराबर वन बाई थ्री बी और b बराबर बी बराबर, सॉरी यहाँ पर सी होगा, बी बराबर वन बाई टू सी है तो है तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात बराबर क्या होगा, क्या होगा, ये हो जाएगा आपका question. अब इसको आप कैसे बनाएंगे, हम आप सभी को पहले बेस बता देते हैं, तब उसके बाद पहले कंसेप्ट बता देते हैं, तब उसके बाद आप सभी को ट्रिक दे देंगे कि कैसे इतना कैसे जल्दी बनाएंगे। तो पहले हम कुछ बेसिक जान जाते हैं और कंसेप्ट के साथ इसको हल करेंगे और फिर उसको हम आपको ट्रिक बताएंगे कि कितना जल्दी इसको आप जवाब दे देंगे, कितना जल्दी जवाब देंगे। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे ये सब इस, इस टाइप का question को आप बनाएंगे। आज अनुपात में आप सभी को अचर वाला सवाल पढ़ाएंगे, अचर वाला, सिर्फ अचर वाला सवाल आप सभी को इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। देखिए कैसा कैसा question देता है, बहुत ज़्यादा question लेकर आए हैं कि आप सभी को कहीं से दिक्कत ना हो। अनुपात शुरू से लास्ट तक आपको बताएंगे। तो आइए हम देखते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि क्या दिया, ए बराबर वन बाई थ्री बी और एक दे दिया है आपका क्या, बी बराबर वन बाई टू सी। देखिए तो इसको आप कैसे करेंगे, इसको आप कैसे करेंगे, आपको ए बी लोग रहा है, बी इसके बाटा में आ जाएगा, सी इसके बाटा में आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो देखिए ए अन ए बाई बी बराबर वन बाई थ्री, और फिर देखिए इसको ए आ जाएगा बी बाई सी बराबर वन, वन बाई टू, ये हो गया। अब इसको आप कैसे बनाएंगे, इसको आप कैसे बनाएंगे, इसको, इसको आप लिख सकते हैं ए अनुपात बी, ए अनुपात बी। आप सभी को हम बोलिए रहे हैं टाइप नंबर वन आप देख लेंगे तो इस टाइप का question आप इजीली बना देंगे। टाइप नंबर वन आप देखे होंगे तब बनाएंगे, नहीं देखे होंगे तो आप जाकर पहले देखेंगे तभी जाकर समझ में आएगा। अब बताइए इतना को हम ए अनुपात बी लिख दिए हैं, देखेंगे पहला वीडियो तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हम काहे ऐसे कैसे लिख दिए हैं, इसको हम कैसे लिख देते हैं। देखिए अनुपात का मतलब होता है बाटा, अनुपात का मतलब होता है बाटा।
इतना बात आप ध्यान दीजिए। जहाँ जहाँ बांटा है देखिए, जैसे कि आपको दे दिया क्या, ए अनुपात बी, ए अनुपात बी, तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, ए बाई बी लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं। यदि आपको आपका दे दिया इतना दे दिया ए बाई बी दे दिया, तो इसको आप कैसे लिखेंगे, ए अनुपात, अनुपात में लिखना होगा तो ए अनुपात बी लिख सकते हैं, कोई गलती नहीं होगा, कोई गलती नहीं होगा। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे अब बनाते हैं इसको, ये question को हल हम करते हैं। देखिए कैसे, देखिए इसको हम क्या क्या लिख सकते हैं, ए अनुपात बी, इसको हम क्या लिख सकते हैं, बी अनुपात सी। तो आप देखिए ए अनुपात बी का अनुपात क्या दिया है थ्री, और इसका दे दिया है ए अनुपात दो। तो आप सभी को हम बता चुके हैं कि क्या, देखिए यहाँ पर बी भी सेम है, यहाँ पर बी भी सेम है, तो इसका संख्या भी आपका सेम होना चाहिए, इसका संख्या भी आपका सेम होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पर सेम करने के लिए आपको क्या करना है, दाएं ओर से गुणा करना है, दाएं ओर से गुणा करना है। गुणा किस में करना है, बी से स्टार्ट कर, बी से ही गुणा स्टार्ट होता है। जैसे कि इसका गुणा इसके साथ होगा, फिर इसका गुणा इसके साथ होगा, और फिर ए बी है ना, तो बी इसके साथ फिर गुणा होगा, फिर इसके साथ गुणा होगा। तो देखिए कैसे होगा, देखिए ये हो गया आपका। अब आपको समझ में आ गया कि किसके किसके साथ गुणा होगा। तो देखिए इसको थोड़ा मिटका देते हैं कि आपको दिक्कत ना हो। देखिए एक एक से गुणा होगा, एक एक से गुणा होगा तो आपका वन आएगा एक अनुपात, और तीन से गुणा होगा तो तीन अनुपात, और फिर देखिए तीन से फिर जाएंगे तीन से तो तीन हो जाएगा, और फिर तीन दिना क्या छः होगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपका बी का मान सेम हो गया, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बी का मान आपका सेम आ गया। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, देखिए आपको क्या करना है, जैसे कि आपका दे दिया यहाँ पर, देखिए एक अनुपात तीन, तीन अनुपात छः ये दे दिया है। तो इसको आप क्या करना है, देखिए यहाँ पर बी का मान आपका सेम आ गया, बी का मान सेम आ गया। तो देखिए बी के मान आपको दोनों नहीं उतरना है, बी का मान आपको दोनों नहीं उतरना है, बी के मान आपका एक उतरता है, कोई एक उतार देंगे। देखिए यहाँ पर बी का बी सेम सेम है, तो यहाँ पर देखिए बी का मान आपका सेम आ गया। तो आपको क्या पूछ रहा है question में, देखिए आपका आंसर क्या पूछ रहा है आपका, ए अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी। तो देखिए ए का अनुपात क्या गया एक, और बी अनुपात दे दिया, बी अनुपात के दो गो मान नहीं लिखा जाता है, एक मान लिखा जाता है, कोई एक मान लिख लेते हैं तो क्या आ जाएगा तीन, और सी का मान आपका दे दिया है क्या छः।
देखिए ये हो जाएगा आपका आंसर। इस टाइप से इसको आप, अब आपको हम बता रहे हैं कि ट्रिक कैसे आप यूज करेंगे या कितना जल्दी आप उसको बना देंगे, बहुत जल्दी इसको आप कैसे बना देंगे। देखिए आपको कुछ नहीं करना है, देखिए आपको हम ऐसे बताएंगे कि आप जल्दी समझ जाएंगे। तो देखिए आपको हम समझा रहे हैं कि ट्रिक कैसे काम करेगा इस question में, इस टाइप के question में, और कैसे जल्दी जवाब दे देंगे। हर टाइप से question उठाएंगे, ये मत समझिए कि अब इसी पर आपको बताएंगे, नहीं, अलग अलग है, अलग अलग आपको बताते जाएंगे। देखिए अब इसको आप ट्रिक से कैसे जल्दी बनाएंगे। देखिए ए का मान तो आपका दे दिया है, क्या ए का मान तो आपका वन दे दिया है, वन दे दिया है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपका क्या दिया है, बी के मान, बी के मान वन दिया है, लेकिन यहाँ पर आपका बी के मान, बी के मान क्या है, तीन है। तो आप क्या करेंगे, सीधा इससे गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, गुणा करेंगे तो तीन हो जाएगा। और फिर ए बी फिर सी में भी गुणा हो जाएगा, इसमें भी गुणा हो जाएगा, तो आपका क्या आ जाएगा, छः। देखिए है ना शॉर्ट, वो गया इतना लंबा, ये देखिए बहुत जल्दी बन गया। तो ये है ना शॉर्ट, जल्दी आपका बन गया ना। देखिए हम बोलिए रहे हैं कि जहां हमको ट्रिक देना है वहां पर आपको हम ट्रिक दे के ही समझाएंगे, ऐसा बात नहीं है कि हम खाली फालतू को आपको बताते जाएंगे, नहीं, बहुत ज़्यादा मेहनत आपको भी करना है, हम तो कर ही रहे हैं। आप जितना मेहनत करेंगे, जितना question बनाएंगे अनुपात का, उतना ही हैबिट बनता जाएगा। तो देखिए हम इसको आप क्या, देखिए आपको सीधा से फंदा है कि आपको क्या करना है। देखिए फिर से एक बार समझा दे रहे हैं। देखिए हम स्लो पढ़ा रहे हैं आप सभी को समझाने के लिए, यदि हमको तेज पढ़ाना होता तो हम तेज पढ़ाकर आपको जल्दी जल्दी question कराते चले जाते हैं, लेकिन आपको ही समझ में ना आएगा तो हम पढ़ा के क्या करेंगे, कुछ फायदा होगा आप ही के सब समझ में नहीं आएगा तो हमको क्या फायदा होगा, कुछ भी फायदा नहीं होगा। कहीं आप ही सभी के लिए इतना मेहनत करते हैं, इतना बोलते हैं, इतना समझाते हैं, तो आप ही सभी को नहीं समझ में आएगा तो काहे के लिए। तो हम बोल रहे हैं कि देखिए थोड़ा स्लो होगा लेकिन आपको समझ में आना चाहिए। तो देखिए क्या हो गया, ये तो आप जान रहे हैं कि बाटा में आपका चला जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई टू। अब ये देखिए बाटा में बी बाई सी इसका कितना मान है, दो। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ए के मान तो ठीक है, ए के मान तो आप देख रहे हैं कि ठीक है एक हो जाएगा, लेकिन बी के मान देखिए यहाँ पर तीन दे दिया है और यहाँ पर आपका एक दे दिया है, यहाँ पर आपका तीन दे दिया है, यहाँ पर आपका एक दे दिया है। तो क्या करना है आपको, सीधा इससे गुणा करना है। अब गुणा करना है तो दोनों में गुणा करना है, ये नहीं कि एगो में गुणा करके यार इसको लिख देंगे, नहीं, बी में भी गुणा करना और सी में भी गुणा करना है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, देखिए इससे गुणा करेंगे तो आपका तीन आ जाएगा, और इससे गुणा करेंगे तो आपका छः आ जाएगा। देखिए ए ही आपसे पूछ रहा है कि क्या पूछ रहा था, ए अनुपात, ये देखिए ए अनुपात हो गया, ये देखिए बी का मान हो गया और ये देखिए सी के मान हो गया, ये हो गया आपका आंसर। अब देखिए ना नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर आपको हम समझा रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर आपको हम समझा रहे हैं। तो देखिए कैसे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको हम समझा रहे हैं। देखिए ये हो गया आपका क्वेश्चन। यदि आप चाहते हैं कि आप हमको कमेंट कर कर बता सकते हैं कि आप बहुत ज़्यादा स्लो पढ़ाते हैं, तेज तेज लाइए, तो हम आपको तेज भी बढ़ा देंगे। ऐसा बात नहीं है कि हम इतना स्लो पढ़ा रहे हैं कि आपको समझाने के लिए इतना स्लो पढ़ा रहे हैं। यदि हमको बनाना होता तो इसको हम कभी से बना देते हैं, अब से इतना चिल्लाते नहीं आप सभी को समझाने के लिए। तो आप चाहते हैं कि हमके थोड़ा तेज़ी लाए तो आप जाइए और कमेंट करके बताइए हमको कि कितना चाहिए, हम उसको आपको बताते जाएंगे, ठीक है। तो देखिए आप जितना धीरे धीरे पढ़ेंगे और जितना समझ में आएगा, आप देखिए रटिए जान, आपको समझना है, ये बात नहीं है कि खाली रट लिए बस हो जाएगा, नहीं, आपको धीरे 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 बढ़ना है। एक ही सोचेंगे कि एक ही छत पर चढ़ जाएंगे तो नहीं होगा, धीरे धीरे पढ़िए, आपको सारा समझ में आ जाएगा, अनुपात का question सारा समझ में आ जाएगा, ये गारंटी है मेरा। नहीं समझ में आएगा आएगा तो देखिएगा, बताइएगा हमको कि आपको कहीं समझ में नहीं आया। हाँ, लेकिन हम जितना पढ़ा रहे हैं उस टाइप टाइप के जाके question आप बनाएंगे तभी जाकर आपका फायदा होगा। यदि छोड़ देंगे, कहेंगे कि खाली इसी से पढ़ के हो जाएगा, नहीं होगा। इसी से पढ़ के कैसे होगा? हम तो खाली आपको बेस बता रहे हैं कि कैसे question, इस टाइप का question आप कैसे बनाएंगे, बस ये आपको हम समझा रहे हैं। अभी थोड़ा है कि हम पूरा question ही करा दे रहे हैं, नहीं, आप जाइए हर सेट से, चाहे किताब है, हर किताब से आप अनुपात का question बनाइए, नहीं बनेगा तो हम तो हेबे किए हैं। तो ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए जैसे कि आपका question दे दिया, यदि एम का पंद्रह परसेंट, यदि एम का पंद्रह परसेंट बराबर एन, एन का बीस परसेंट हो तो ए अनुपात एन का मान बताइए, एम अनुपात एन का मान क्या होगा। तो देखिए इस टाइप का वो कुछ अलग था, देखिए ये कुछ अलग हो गया। ये देखिए अनुपात और प्रतिशत दोनों इसमें आ गया, ठीक है। तो देखिए इस टाइप के question आप कैसे जल्दी बनाएंगे, कैसे जल्दी बनाएंगे, पहले हम आपको कंसेप्ट दे देते हैं, तब आपको देखिए एम का के आप जानते हैं कि का का गुणा होता है, का माने गुणा होता है, तो का गुणा और पंद्रह परसेंट, तो आप जान रहे हैं पंद्रह परसेंट, तो परसेंट का आप जान रहे हैं कि सौ होता है, परसेंट बराबर आपका सौ होता है, तो बाटा में सौ हो जाएगा। अब एन गुणे एन गुणे बीस अनुपात और बाईस सौ, तो सौ सौ से आपका कट जाएगा, सौ सौ आपका कट जाएगा। अब आप देखिए तो ये कितना हो जाएगा आपका, अब अचर को एक साइड लाइए, अचर को एक साइड ले जाइए और चर को एक साइड ले जाइए। तो देखिए एम बाई एन और देखिए बीस बाई पंद्रह, तो इसको आप कैसे लिखेंगे, एम अनुपात एन बराबर बीस अनुपात बीस अनुपात पंद्रह। तो देखिए आपको क्या करना है, कटाइए, कटाएंगे तो कितना हो जाएगा चार अनुपात तीन, चार अनुपात तीन आपका आंसर आ जाएगा, चार अनुपात तीन आपका आंसर है। अब आपको कहेंगे कि इसका ट्रिक नहीं है, ठीक है, ट्रिक है, देखिए कितना जल्दी आपको इसको जवाब दे देंगे। यदि यहाँ पर आपका देखिए नेक्स्ट इस कुछ बेसिक बताकर आपको हम समझा रहे हैं। देखिए जैसे कि आपका दे दिया ए का बीस परसेंट बराबर बी का पच्चीस परसेंट, बी का पच्चीस परसेंट। देखिए बराबर है, बीच में बराबर है तो परसेंट परसेंट आपका कट जाएगा, बराबर रहेगा, बराबर रहेगा तो आपका परसेंट बराबर में कट जाएगा। तो देखिए आपको क्या करना है, सीधा से ए अनुपात बी का मान तो पूछ रहा है तो इसको इसको आप कटा देंगे, बराबर में तो इसको आप कटा देंगे तो कितना हो जाएगा आपका चार अनुपात पाँच, चार अनुपात पाँच आपका आंसर आ जाएगा। अब इसको कहेंगे कि कितना जल्दी बना देते हैं, देखिए बराबर है तो अनुपात प्रतिशत आपका कट जाएगा, ठीक है। अब इसको कटा देंगे, इसको कटाएंगे तो कितना हो जाएगा, अरे देखिए ना इसको आप करेंगे तो एम एम आ जाएगा और चार एक साइड हो जाएगा, चार एक साइड जाएगा तो इसको कटाएंगे तो कितना हो जाएगा चार अनुपात चार अनुपात थ्री होगा, चार अनुपात थ्री होगा। तो देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ अलग करते हैं, देखिए कुछ अलग आपको बताते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कैसे बनाएंगे। देखिए यहाँ पर आपका, यहाँ पर देखिए क्या दे दिया है आपका टू ए दे दिया है, थ्री ए दे दिया और मान पूछ रहा है टू ए बी अनुपात ए बी अनुपात बी डी का मान आप सभी से पूछ रहा है। तो इस टाइप से question आपको कैसे बनाना है, देखिए आपको हम कुछ बता देते हैं कि कैसे आपको बनाना है। तो देखिए आप सबसे पहले ये वीडियो रोक कर पहले ये आप question बनाइए, question बनाकर हमके आंसर कमेंट में करिए करिए तो हो कि वीडियो मेरा आप रोके होंगे और question आप बनाए होंगे। तो आइए हम आपको समझाते हैं कि आप कैसे बनाएंगे, हम कैसे बनाते हैं। तो देखिए ए अनुपात बी का मान आपको दे दिया है क्या, पाँच अनुपात सात। अब आपसे क्या पूछ रहा है, देखिए सी अनुपात डी बराबर, सी अनुपात डी का मान आपका देखिए क्या दे दिया, टू अनुपात थ्री अनुपात बी, टू अनुपात ए अनु और थ्री अनुपात बी। तो आप देखिए यहाँ पर आपका ए और बी का मान आपका दे दिया है, तो आप सीधा से यहाँ पे ए और बी का मान रख दीजिए, सीधा से ए और बी का मान रख दीजिए तो कितना हो जाएगा, टू गुणे पाँच अनुपात तीन गुणे सात, गुणा करेंगे तो दस अनुपात इक्कीस, दस अनुपात इक्कीस। क्या आ गया आपका मान, सी अनुपात डी का मान आपका आ गया। तो आप देख रहे हैं कि बी अनुपात सी का भी मान निकल गया, बी अनुपात ए अनुपात बी का भी और सी अनुपात डी का भी मान निकल गया। तो आपका क्या कह, क्या कह रहा है, क्या कह रहा है आपसे, ए अनुपात बी, सॉरी ए बी अनुपात और बी डी अनुपात आपसे पूछ रहा है। तो देखिए आपसे क्या पूछ रहा है, देखिए तो हो जाएगा ए बी, ए बी का मान आपका क्या दे दिया है, यहाँ पर सी होगा, सॉरी सी रहेगा। तो देखिए ए सी इतना हो गया, तो आपका क्या दे दिया है, देखिए ए का मान दे दिया आपका पाँच और सी का मान दे दिया आपका दस और बी, बी का मान दे दिया आपका सात और डी का मान दे दिया आपका इक्कीस। तो इसको आप गुणा करेंगे, इसको आप गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास अनुपात कितना हो जाएगा, एक सौ सैतालीस। देखिए ये हो जाएगा आपका आंसर। अब यहाँ पर आपको कहेंगे कि गलती हो रहा है, नहीं, बी ओ भी रखेंगे तो आपका बन जाएगा, बी भी रहता है यहाँ पर, ए बी बराबर बी अनुपात बी और डी रहेगा तभी वो बन जाएगा। ऐसा बात नहीं है कि नहीं वो नहीं बनेगा, बन जाएगा, लेकिन देखिए आपको ये हो गया। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर देखिए ये हो गया आपका क्वेश्चन, ये हो गया आपका क्वेश्चन। इसको आप कैसे बनाएंगे, देखिए ए अनुपात एम अनुपात एन का मान आपका दे दिया है क्या, दो अनुपात थ्री, दो अनुपात थ्री दे दिया है। तो देखिए इसको आप कैसे लिख सकते हैं, ए अनु एम बाई एन, और इसको लिख सकते हैं दो अनुपात थ्री। तो आपसे अब मान पूछ रहा है इसका मान कितना होगा, इतना इसका मान कितना होगा। तो देखिए आपका दे दिया थ्री और देखिए एम का मान दे दिया आपका टू, तो टू प्लस फाइव और देखिए एन का मान दे दिया आपका थ्री, तो हो जाएगा थ्री। बटा में दे दिया आपका छः गुणे छः एम, तो एम का मान आपका टू दे दिया है टू, और क्या दिया है माइनस, माइनस एन, एन का मान आपका दे दिया है थ्री। तो देखिए इसको गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा छः प्लस पंद्रह और बटा में हो जाएगा बारह माइनस तीन। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो पंद्रह छः इक्कीस, इसको आप करेंगे घटाएंगे बारह में तीन घटेगा तो आपका नौ, तो हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा सात बाई थ्री, सात बाई थ्री आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए अब इस टाइप का question आप जाइए जहां तहां जहां है वहां से आप उठाइए और बनाइए, नहीं बनेगा तब हमको कहिएगा कि नहीं आप कुछ भी नहीं बताए, हमको समझ में नहीं आया, question नहीं बन रहा है। आप कमेंट करके हमको बताइए कि आपको समझ में आया है कि नहीं। यदि आपको समझ में आ गया है तो आप जाइए और जितना question है सेट में कहीं भी है, किताब होके कोई भी किताब होके, उतना जहां अनुपात का question होके और ऐसा टाइप का question है तो आप जाइए पहले बनाइए। हो कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए, और जो मेरे चैनल में और चाहते हैं कि ऐसा ऐसा अनुपात का question न छूटे और मैथ में कुछ करना है और कर कर कुछ दिखाना है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के दबा दीजिए, जिससे अगला वीडियो लेकर आए तो नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब के लिए जय हिंद, जय भारत।